पाकिस्तान टेलीविज़न की सालगिरह है, हम मौजूद हैं इस वक्त इस्लामाबाद में और कुछ इस्लामाबाद के ऐसे मेहमान जिनकी कंट्रीब्यूशन पीटीवी की स्क्रीन के हवाले से बहुत ज़्यादा है और पीटीवी की कंट्रीब्यूशन उनकी ज़िंदगियों में बहुत ज़्यादा है। वह जो कुछ भी है उसमें पीटीवी उन सब के लिए एक माँ का दर्जा रखती है। अभी कुछ देर पहले मोहतरम हमारे सीनियर, हमारे बुज़ुर्ग सैयद शमून हाशमी साहब जिक्र कर रहे थे तुफ़ैल नियाज़ी साहब का, और तुफ़ैल नियाज़ी साहब का जब जिक्र आए तो उनका पूरा उनकी पूरी फैमिली वो एक एक ऐसी इनहेरिटेंस छोड़ के गए हैं, एक ऐसा विरसा छोड़ के गए हैं जो ना सिर्फ उनके बच्चों के लिए बल्कि पूरे पाकिस्तान के अंदर गायकी और म्यूज़िक के हवाले से देखा जाए तो एक बहुत ही मजबूत विरसा है। और पीटीवी के लिए भी और रेडियो पाकिस्तान, ये तमाम वो इदारे हैं कि जिन्होंने तुफ़ैल नियाज़ी साहब के काम से अपने अपने ज़ख़ीरे को चेरिश किया और उसको बढ़ाया। और पीटीवी की स्क्रीन पे जो सबसे पहली आवाज़ें, सबसे पहला मौसीकी का प्रोग्राम नशर हुआ, तब लाइव और ब्लैक एंड वाइट का ज़माना हुआ करता था। काश के वो रिकॉर्डिंग इस वक्त मेरे मेरी टीम के पास होती तो हम आपको ज़रूर दिखलाते, लेकिन इस वक्त आ, उनके दो हवाले, जावेद नियाज़ी और बाबर नियाज़ी, दोनों माशाल्लाह प्राइड ऑफ परफॉर्मेंस, अपने काम में बहुत ही मजबूत आवाज़ रखने वाले। आदाब, गुड इवनिंग,
जी आपको भी
जी गुड न्यूज़।
बहुत बहुत आपको आपके सालगिरह मुबारक हो। आज आप दोनों 59 इयर्स के हो गए।
<laughs> माशाअल्लाह जी।
चलें, आपकी मेहरबानी, आपने साल दो साल कम बता दिए, अच्छा किया।
रईस भाई हमारे साथ मौजूद है, Raees Ahmed खान, जो कि वायलिन के हवाले से बोलते भी वैसे उतना ही सुरीला है, उनको बोलते बोलते कम सुना गया है, लेकिन जितना इनका वायलिन सुरीला है, बोलते भी उतना ही सुरीला है।
शुक्रिया, बहुत शुक्रिया।
आदाब रईस भाई, और मुझे खुशी है कि आज आप एक बार फिर अकेले नहीं आए,
हाँ, बहुत जी बिल्कुल, ये मेरे साथ ही रहता है जी, माशाअल्लाह।
साथ ही रहते हैं।
हाँ जी।
अच्छा, आपको मतलब buy one get one free offer में अब आपको लेते हैं, है ना, ऐसा ही है ना?
<laughs> हो सकती है।
<laughs> Jiya हमारी नौजवान साथी हैं जो बहुत अच्छा गाती भी हैं, टीवी शो होस्ट भी हैं और पाकिस्तान टेलीविज़न पे आप इनको देखते भी रहते हैं।
बिल्कुल बिल्कुल।
हमने सोचा कि आने वाली नस्ल, नई नस्ल के हवाले से भी कोई नुमाइंदगी हो, और हम आज जब पीटीवी की सालगिरह मना रहे हैं तो म्यूज़िक के कोई नए चेहरे और नए नाम भी हम बुलवाएं। आदाब, जीती रहिए, गुड इवनिंग, कैसी हो Jiya?
बहुत शुक्रिया, मैं बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। सबसे पहले बहुत ऑनर की बात है मेरे लिए सर, आपका यहाँ होना और मेरे ये सारे उस्ताद हैं उस्ताद हैं और इनके साथ बैठ के यहाँ पे इंटरव्यू देना। आज हम सेलिब्रेट करें पीटीवी की सालगिरह। I am so excited and honoured to be here.
डर रही हो?
डेफिनेटली ये वो नाम है जिनके साथ बैठना, आप जितना मर्जी काम कर लें, nervousness is going to be there always, हमेशा।
बिल्कुल। अच्छा जी, जावेद भाई, आपसे बात का आगाज़ करना चाहूँगा।
जी।
ये हर साल हम इस दिन को मनाते हैं, इस तरह की यादों को याद करने से, मतलब आपके वालिद गिरामी और दूसरे जो बड़े बड़े हमारे फोक म्यूजिशियंस, रेशमा जी की बात कर लें, शौकत अली साहब की बात कर लें, एक से बढ़ के एक नाम हमें मिलता है।
जी बिल्कुल बिल्कुल।
इन नामों को और इस गायकी को याद करना क्यों ज़रूरी होता है आजकल के दौर में, इससे फ़ायदा क्या होता है?
भी इनको याद करना इसलिए ज़रूरी है, है कि इनको ये लोग अंदर दिल में बैठ गए हैं और ना ही ये निकल सकते हैं और निकल निकालने भी नहीं चाहिए।
निकालने भी नहीं चाहिए।
ये हमारे हमारा विरसा है, हमारी पहचान है और मेरा ख्याल है कि ऐसे लोग सदियों में पैदा होते हैं।
नो डाउट, नो डाउट।
तो हमें बड़ा इस पे फ़ख्र है, मान है कि हम उस्ताद सलामत अली ख़ान, फ़तेह अली अमानत अली ख़ान और नुसरत ख़ान साहब, तुफ़ैल नियाज़ी साहब, इस
क्या बात,
मेहदी हसन साहब, हाँ,
मुल्क में मेहदी हसन साहब पैदा हुए और हम खुशबख्त हैं कि इस मुल्क में पैदा हुए और उनको देखा, उनको सुना,
क्या बात। हाँ,
हाँ।
उनके गले मिले, उनसे प्यार लिया।
मैडम नूरजहां को सुना, फरीदा खानम साहब, इकबाल बानो साहिबा को सुना, आबिदा परवीन साहिबा को सुना।
मैडम नूरजहाँ, उफ, ये मतलब कि अल्लाह की आ, बनाए हुए लोग थे। आ, मतलब मुंह खोलते तो थे तो प्रोडक्ट शुरू हो जाती थी।
हाँ, एग्जैक्टली एग्जैक्टली।
वाह वाह।
बाबर, ये बताएं कि आपने मतलब अदाकारी के तन, तरफ भी गए और कलियां और उस जैसे बहुत से प्रोग्राम, आ, मेरा ख्याल है आप अब जब मुड़ के अपनी यादों को, पीटीवी की यादों को देखते हैं तो मौसीकी से ज़्यादा अदाकारी और मिमिक्री और मुख्तलिफ आवाज़ें निकालना, कुछ उसकी हमें कहानी सुनाएं। कलियां का कोई ऐसा वाक़या जो आज तक आपने टीवी पे किसी को नहीं बताया?
यही बहुत बड़ा वाक़या है कि मैं एक गाने वाले का बेटा था, मेरे अंदर एक मौसीकी थी, लेकिन मैं पपेटियर कैसे बना, ये मेरे उस्ताद फारूक कैसर साहब को क्रेडिट जाता है। जब मैं आया था, मैं बच्चा था, अब मैं बच्चों वाला हूँ, तो <laughs> उन्होंने मुझे देखा और मुझे नहीं पता था कि मेरे अंदर इतनी चीज़ें पड़ी हैं।
मैं
उन्होंने पता नहीं कैसे देख लिया और मुझे उन्होंने कहा कि मेरे साथ काम करो। मैं उस वक्त बहुत बहुत यंग था, बारह तेरह साल की थी मेरी जब मैं अब्बा के साथ ऐसे ही आ गया।
अच्छा।
उस वक्त मुल्तान पढ़ता था मैं, तो मैं कुछ दिनों के लिए आया यहाँ, तो उनके साथ प्रोग्राम शुरू हुआ था, कलियाँ पहला प्रोग्राम हो गया था, दूसरा प्रोग्राम शुरू, रिकॉर्डिंग थी।
हाँ, रिकॉर्डिंग रिकॉर्डिंग
तो वैसे बच्चा जैसे कहते, मैं कहा मैं जी टीवी चलूँ आपके साथ, तू की करना टीवी जाके? मैं कहा जी वैसे ही जा रहा हूँ, देख लूँगा, बहुत देर होगी, छोटा सा था जब गया था। तो जैसे लाड से कहा अच्छा बैठ जा, तो मैं गाड़ी बैठ गया उनके साथ। तो आगे गया तो फारूक कैसर साहब बैठे थे, कैसर फारूक साहब प्रोड्यूसर होते थे, ये दोनों बैठे थे।
प्रोड्यूसर
तो उन्होंने, मैं अंदर गया तो उन्होंने कहा तुफैल साहब ये बच्चा कौन है? अब्बा जी मेरे कहने लगे ये मेरा पुत्र है जी छोटा बाबर, ये उत्थे मुल्तान होंदे आया सी, मेरे नाल आ गया, तो बड़ा प्यारा बच्चा। अच्छा प्यारा, मैं जवानी में बहुत प्यारा था लेकिन बचपना बहुत प्यारा था मेरा। <laughs> तो मुझे देख के ना उन्होंने बड़े प्यार से कहा बेटे हमारे साथ काम करोगे, ये ड्रामे में काम करोगे? तो मैं घबरा गया, मैंने कहा जी नहीं नहीं। तो फिर मुझे कहा कुछ लोगों ने कि करो, तो बुशरा अंसारी वो भी यहीं कर रही थी, दूसरा प्रोग्राम था, उन्होंने उसमें कुछ
हम्म,
अखबार रिपोर्टर्स, अखबारी रिपोर्टर्स का किरदार था उनका।
अच्छा।
तो एक कैमरा मैन चाहिए था उनको, फोटोग्राफर जो होता है, तो उन्होंने मुझे फोटोग्राफर बनाना था जी के।
अच्छा, ओके।
तो बार क्या उन्होंने मुझे कर लिया। तो वो जब मैंने वो स्टूडियो में गया तो उन्होंने कहा जी आप बहुत घबराए हुए, कंफ्यूज किस्म के बंदे हैं ये बच्चे हैं और ये फ़ोटो। अच्छा, मैं तो वैसे ही स्टूडियो में जाके कैमरे लाइट्स बंदों को देख के कंफ्यूज हो गया।
वैसे कंफ्यूज हो गए।
वो जब किया सीन तो सब ने बड़ी मुझे हौसला अफजाई, सबने ताली बजाई, कितना अच्छा काम किया। वो यार इतने बड़े फनकार का बेटा है, उन्होंने नहीं करना और किन्हें करना है, जैसे करने थे।
हाँ, लेकिन ये प्रेशर भी बाबर होता है, इसका मतलब इतने बड़े इतने बड़े तनावर दरख्त की छाया में आपको अपना अपना नाम बनवाना बहुत मुश्किल होता है।
वो इस तरह से बहुत ज़्यादा होता है सर। मुझे एक बार किसी ने कहा कि जी आप तो बड़े बाप के बेटे हैं तो आपको तो ज़्यादा मेहनत नहीं करनी पड़ी होगी। मैंने कहा देखिए बड़े बाप का बेटा होना बहुत ऑनर की बात है, बहुत इज़्ज़त की बात है और बहुत बड़ी ब्लेसिंग है, लेकिन सबसे मुश्किल काम जो है वो बड़े बाप का बेटा होना मुश्किल काम है, क्योंकि उनकी गाई हुई चीज़ कोई भी उसको गाएगा ना, लोग कहते हैं यार बहुत तुफैल नियाज़ी साहब की बहुत अच्छी चीज़ गाई, मेहदी हसन साहब की बहुत अच्छी चीज़ बच्चे ने गाई। लेकिन जब उसका बेटा गाएगा ना तो लोग एकदम टाई डालते हैं
टाई डाल देते हैं।
हाँ, कंपेयर करते हैं
कि यार ठीक है बच्चा ठीक है, लेकिन तुफैल नियाज़ी तुफैल नियाज़ी
हाँ, मगर
उनकी।
वो नहीं बन सकता। तो बड़ा मुश्किल होता है, बड़े बाप का बेटा होना बड़ा मुश्किल काम है भैया, और मुश्किल बाप का बेटा होना तो मौत है। तो हम मुश्किल बाप के बेटे हैं।
वाह वाह वाह, क्या अच्छा, क्या अच्छा। और कुछ ऐसे ही आ, सिलसिला रईस भाई आपका भी रहा कि एक इतने बड़े म्यूजिशियन का हवाला लेकर वायलिन उठाना और फिर अपना नाम बनाना बहुत मुश्किल रहा होगा।
जी बिल्कुल। जी। जी बिल्कुल जी, सही कहा आपने। मेरे वालिद साहब सितार बजाते थे, आप न्याज़ी साहब के साथ ही काम करते थे। वो लोक तमाशा होता था उस ज़माने में। लेकिन मैं एक चीज़ आपको ज़रूर बताना चाहता हूँ कि सेवेंटी थ्री सेवेंटी फोर सन नोट कर लें, सेवेंटी थ्री सेवेंटी फोर में मैंने बच्चों का प्रोग्राम से आगाज़ किया था पाकिस्तान टेलीविज़न चकलाला स्टाफ रोड से।
ओके,
उस वक्त बल्कि मैं प्रोड्यूसर्स का नाम भी बताना चाहता हूँ, उस्मान गुल साहब और नवीद ज़फ़र साहब, ये प्रोड्यूसर था।
नवीद ज़फ़र साहब, बिल्कुल बिल्कुल।
जी बिल्कुल। तो वो मैंने उस पहला प्रोग्राम किया, उसमें बल्कि एक धुन बजाई सम्मी मेरी, सेवेंटी थ्री सेवेंटी फोर की बात। आज तक माशाअल्लाह इस इदारे के साथ चल रहे हैं और बड़ी खुशी महसूस करते हैं। अल्लाह इसको और जो है बढ़ावा दे, तरक्की दे।
आमीन आमीन। अच्छा, Jiya बैठी हैं तो कुछ अगर ज़रा हल्का सा कुछ कुछ हो जाए,
क्या हो जाए बताएं।
कुछ मतलब आपके हाथ में वायलिन हो जाए, आप फौरन इसको उठा लीजिए, वरना मैं गुस्ताखी कर लूंगा इसको उठाने।
क्या बात।
अच्छा जी, तो मतलब मैं वायलिन बजाऊँ आपको सुनाऊँ, है ना? अच्छा ठीक है।
कुछ नया काम करें ना, यहाँ वायलिन बजाएं।
<laughs>
सो हम कोलैबोरेट करें सिंगिंग एंड वायलिन, यहाँ से सिंगिंग करें।
ठीक है, क्या सुनाओगी?
सर हदीका जी का एक बहुत ही खूबसूरत सॉन्ग है याद सजन दी आई, and I have some memories with this song.
हम्म
I remember जब मैं पाकिस्तान आइडल में गई थी ऑडिशन में तो हदीका कियानी सामने बैठी हुई थी। सो, बचपन से मुझे ये कॉम्प्लीमेंट दिया जाता था कि आप, आपकी आवाज़ में उनका एक असर है। सो, उस वक्त मैं ज़्यादा हो, हो जाती थी कि यार गाऊँ वैसा। खैर मैंने वो बाद में लेटर ऑन उस चीज़ को अपनी आवाज़ से निकाला क्योंकि अपनी इंडिविजुअलिटी होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। सो, ज़िंदगी में पहले ये वो चंद गानों में से इसका शुमार होता है जो मैंने गाए अपने प्रोफेशन के। सो, अगर हम आज करें सर,
जी जी ज़रूर, बिस्मिल्लाह।
आप शुरू करें, मैं देखता हूँ मुझे इसमें हो सकता है या नहीं।
आपकी इजाज़त है।
याद सजण दी आई, याद सजण दी आई, अख हंझुआं नाल भर आई, याद सजण दी आई, याद सजण दी आई, याद सजण दी आई, याद सजण दी आई, अख हंझुआं नाल भर आई, याद सजण दी आई, याद सजण दी आई। ढूंढूं मैं वही शाम सवेरे, भीगी रातें महके अंधेरे, जहाँ मिले थे साए तेरे मेरे, जागी जो धर जाई काली घटा जो छाई, ऐसी जुदाई से मैं तोरे भर आई, याद सजण दी आई, याद सजण दी आई, अख हंझुआं नाल भर आई, याद सजण दी आई, याद सजण दी आई।
वाह जी वाह, शाबाश शाबाश शाबाश, वेरी गुड।
वाह,
बहुत
अच्छा जी जावेद भाई, बाबर, कंट्रोल रूम से फरमाइश आई है कि कुछ ये हर साल ही आपसे वैसे मेरा ख्याल है ये फरमाइश होती है कि पीटीवी पे जो इनिशियल फोक सॉन्ग्स नियाज़ी साहब का ख़ास तौर पे, लेकिन कोई भी जो इस वक्त आपका दिल करे, चाहे किसी और सिंगर का भी हो, कोई पुरानी याद ताज़ा कीजिए हल्का सा,
वेरी गुड वेरी गुड। जी भाई। हम्म, हम्म। एक एक मुझे अब एक हमारा फोक सॉन्ग बहुत, बहुत ही पॉपुलर हुआ है, उच्चियाँ लम्मियाँ टालियाँ, वो मैं एक है अब्बा का था, उसको हमने रीडू।
वो भी अब्बा का था, वो टीवी में उन्होंने किया था, बहुत पुरानी बात है, जमशेद फरशोरी साहब ने किया था, बहुत पुरानी बात है ये, तो हमने इसको रीडू किया था। अच्छा था।
हल्का सा, हल्का सा। वैसे तो ऑर्केस्ट्रा उस तरह से प्रॉपर नहीं है, लेकिन
हाँ हाँ। ਉੱਚੀਆਂ ਲੰਮੀਆਂ ਟਾਲੀਆਂ ਵੇ ਬੀਬਾ, ਉੱਚੀਆਂ ਲੰਮੀਆਂ ਟਾਲੀਆਂ ਵੇ ਬੀਬਾ, ਹੇਠ ਵਗੇ ਦਰਿਆ, मैं दरियावां दी मछली वे सोहणिया, मैं दरियावां दी मछली वे सोहणिया, बगला बन के
मछली वे मछली के चा
वाह वाह वाह,
क्या बात,
चा।
क्या अच्छा,
वाह,
क्या
ओ जिंद मेरी दी बेड़ी बना ले, पार पतन कर आ।
जी कर आओ। तो ये प्योर फोक है, यानी कि दो तीन सुर का।
हाँ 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 हाँ
क्या बात, क्या बात।
बाकी जो मतलब पंजाबी गाते हैं ना, सबको फोक कहते हैं, असल में फोक नहीं होता, वो वो कंपोजिशन होती है।
हाँ। और यहाँ पे हम्म,
फोक दो या तीन सुर का होता है।
और मेरे ख्याल इसमें बहुत बड़ी कंट्रीब्यूशन जो अभी रईस भाई जिक्र कर रहे थे लोक तमाशा का,
जा
हम्म बिल्कुल
अक्सी मुफ्ती साहब का वो प्रोग्राम, उसमें देखिए कितने बड़े बड़े मौसीकार सामने आए जो बाद में लेजेंड्स बने।
जी हाँ
बिल्कुल
लेटर्स में मेरे अब्बा की
तो वो वो जो आप फोक की बात करें जिसके साथ शायर का भी हमें नहीं पता होता कि शायरी किसकी है
बिल्कुल, ना म्यूजिक डायरेक्टर होता उसमें, ना कोई
ना, वो
कम
पोइट्री हो, पोइट होता है, ना
वो नस्ल दर नस्ल रिवायत चली आ रही थी।
सीना बसीना आती थी।
सीना बसीना जो चले
जी आप बाबर कुछ कहना चाह रहे?
नहीं, मैं ये कह रहा था कि मतलब लोक तमाशा का जिक्र हुआ तो उसमें अब्बा ने बताया करते थे, पता नहीं एक सौ अड़सठ के सत्तर आवाज़ें कह रहे थे मैंने इंट्रोड्यूस करवाई
जी,
इंट्रोड्यूस करवाई थी।
हैं, जिसमें बड़े बड़े नाम थे,
अलन फ़कीर, फैज़ अहमद
बहुत बहुत नाम आए उसमें, मैं
वाह वाह,
बलोच,
नाहीद अख्तर, नाहीद
तमाम आर्टिस्ट उसी में
नाहीद अख्तर,
अख्तर साहबा,
आते थे।
नाहीद अख्तर,
बहुत पता नहीं कितने नाम में, मैच भी कज़लबाश, हदायतुल्लाह साहब, अज़हर सांगा,
जी जी,
तरन्नुम नाज, बहुत सारे लोग
बहुत सारे लोग, मतलब हाँ
और फिर साजिंदे बहुत सारे, मतलब
साजिंदे।
साजिंदे बहुत
मुनीर सरहदी साहब, अलन फ़कीर सिंध से आ रहे हैं, अजीज़ बलोच, मतलब वो बहुत सारे लोगों को हमने उस प्रोग्राम में सुना।
अलन फ़कीर।
हम तो बैठे होते थे, रिहर्सल सुनते होते थे।
अच्छा, वो एक रईस दौर होता था कि जब पाकिस्तान टेलीविज़न के लोग जो जैसे प्रोड्यूसर्स, पहले प्रोड्यूसर्स अब भी माशाअल्लाह बहुत अच्छे सारे काम कर रहे हैं, लेकिन उस वक्त एक खौफ होता था प्रोड्यूसर का,
जी
हम्म
हाँ हाँ
एक बड़ा दबदबा होता था प्रोड्यूसर की आंख का, प्रोड्यूसर से बात करनी बड़ा एक मतलब वो खुद तलाश करते थे।
जी जी,
हम्म
और आपको पता है कि गेट के अंदर आने के लिए कितने पापड़ बेलने पड़ते थे टीवी के अंदर, कि बंदा महीनों गेट के ऊपर आके बैठा रहता था, जी अंदर जाना है, फलां को मिलना है, क्यों मिलना है, किस काम के लिए आए।
हम्म हम्म हम्म
और एक चिट बना के देते थे <laughs> अंदर जाए।
एग्जैक्टली। अच्छा रईस भाई, कुछ कुछ सोलो हो जाए जरा, आज सालगिरह का मौका है,
अच्छा जी, बिल्कुल बिल्कुल जी
जो भी आपका दिल करे।
जी।
वाह वाह वाह
क्या बात,
वाह।
वाह वाह, लुत्फ आ गया, लुत्फ आ गया।
हाँ, कमाल कमाल,
रईस भाई, Jiya, खुश रहे, जीते रहे, बहुत बहुत शुक्रिया।
बहुत शुक्रिया, thank you so much.
जावेद भाई, बाबर भाई, बहुत शुक्रिया आप सबको।
Thank you so much.
पीटीवी की सालगिरह मुबारक हो। एक छोटा सा वक्फा।
आप।
इस वक्त आप पाकिस्तान टेलीविज़न की सालगिरह के हवाले से खुसूसी नशरियात देख रहे हैं इस्लामाबाद सेंटर से। अभी मिलते हैं थोड़े से वक्फे के बाद, और अब ज़रा बात को ज़रा अदाकारी की तरफ लेकर बढ़ते हैं।